Hello everyone, welcome to the channel MeraMath। एक बार फिर से आप सबके साथ आया हूँ Doubt Class लेकर। Doubt Class आपको पता है थोड़ा सा डिले पे आ रहा है क्योंकि सवाल आपका पेपर पेन सोल्व हो रहा है। चलिए, जो आज का Doubt Class है इसमें दो सवाल हैं, सिमिलर टाइप के सवाल हैं, सिंपल इंटरेस्ट के, लेकिन अच्छे से सवाल हैं। और आपको दो मेथड बताऊंगा, कोशिश करूंगा कि छोटा वाला मेथड ज़्यादा अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया जाए ताकि आपको दिक्कत ना हो। देखिए, पहले सवाल क्या कर रहा है, कह रहा है एक आदमी ने अस्सी हजार रुपया ए बी सी तीन बैंकों में पंद्रह, सोलह और सत्ताईस परसेंट की साधारण ब्याज की दर से लगा दिया, निवेश किया। बैंक ए के बारे में बात कर रहा है कि ए ए बैंक में जो निवेश किया है वो बैंक बी की तुलना में बीस परसेंट धन निवेश किया गया है, यही बात कर रहा है ना। वह दो वर्ष में छत्तीस हजार चार सौ रुपया का ब्याज पाता तो बैंक बी में कितना निवेश किया गया था। अब देखिए आपके सामने सवाल क्या है, अस्सी हजार रुपया को लगाया गया है, अस्सी हजार रुपया लगाया गया कितने बैंक में, तो आप कहेंगे तीन बैंक में, एक ए है, एक बी है और एक सी है। हैंड रिटन थोड़ा सा सवाल है लेकिन आप समझ जाएंगे, ऐसा दिक्कत नहीं है। पहले भी कितना परसेंट लगाया गया, पहले वाले बैंक पे पंद्रह परसेंट ब्याज मिल रहा है, दूसरे पे कितना ब्याज मिल रहा है सोलह परसेंट, तीसरे पे सत्ताईस परसेंट। और बोल रहा है ए में जो धन लगाया गया है वो सी का बीस परसेंट है, बीस परसेंट ऑफ सी। इसलिए मैं ये लिखा हूं क्योंकि मैंने बता रहा हूं कि सिमिलर टाइप ऑफ सवाल हैं दोनों, तो मैं पहले में आपको कॉन्सेप्ट ज़्यादा अच्छा से क्लियर कराऊंगा और सेकेंड सवाल में आपको सिर्फ अप्लाई करना बताऊंगा ताकि आपको दोनों चीज़ें मिल सके। तो देखिए यहाँ पे आप ए के बारे में बोल रहा है कि ए का जो धन है, ए में जो पैसा लगाया गया है, निवेश किया गया है, वो सी का बीस परसेंट है। तो आप मैंने यहाँ से लिखा ए का वैल्यू बीस परसेंट ऑफ सी, और देखिए ए बटा अगर सी मैं लिखूंगा तो बीस परसेंट मिलेगा और बीस परसेंट को रेशियो में लूंगा तो बीस बटे सौ जो कि एक बटे पाँच फाइनली मिलेगा। आप इसको डायरेक्ट कर सकते हैं, इस चीज को डायरेक्टली आप लिख सकते हैं। अब मुझे बताइए कि आपसे पूछ रहा है कि बी में कितना निवेश किया गया है, तो सबसे पहले जो सिंपल तरीका आता है कि अगर आपको पता है ए में जो निवेश किया गया अगर ए की किया गया है तो बी में कित-, सी में कितना है पाँच। मैंने बोला इसको आप एक्स जीरो लगा दीजिए क्योंकि हमें परसेंटेज निकालना है तो दो जीरो रहेगा तो हमारा काम हो जाएगा आसान। और मैंने बोल दिया कि ये इतना निवेश किया गया था और इसमें इतना निवेश किया गया था। अगर हम किसी भी तरीके से एक्स की वैल्यू पता कर लेते हैं तो हमको पता चल जाएगा ए में कितना निवेश किया गया था, सी में कितना निवेश किया गया था, टोटल में माइनस करेंगे हमारा बी का रिजल्ट आ जाएगा। क्लियर है यहां तक? अब देखिए ए में जितना निवेश अगर किया गया है तो ए से कितना ब्याज मिलेगा, तो कहेंगे सर इसका पंद्रह परसेंट। बी में कितना निवेश किया गया है इतना, इस यहां से कितना ब्याज मिलेगा सी का है, तो कहेंगे सर सत्ताईस परसेंट। बड़े अच्छे समझिएगा। लेकिन बात है कि दो साल के बाद का ब्याज दिया हुआ है कि पूरे दो साल में, दो साल में कितना ब्याज मिल रहा है, तो कहेंगे छत्तीस हजार है चार सौ, कितना है छत्तीस हजार चार सौ। तो आप मुझे बताइए एक साल में आप यहां से कह सकते हैं कि एक साल में कितना मिला होगा, तो आप कहेंगे सर अठारह हजार दो सौ। तो इस हिसाब से आप डायरेक्टली इसका एक साल में पंद्रह परसेंट मिलेगा और इसका एक साल में सत्ताईस परसेंट मिलेगा और सबको टोटल हम इसके बराबर करेंगे। क्लियर है कि नहीं है?
अगर क्लियर है नहीं तो आप इसका 30 परसेंट कर दीजिए या फिर समय को दो से गुना कर दीजिए तो आपको बड़ा डेटा मिलेगा। यहाँ से हमने थोड़ा सा छोटा किया, बहुत ज़्यादा नहीं किया है। अब बात करिए कि आपको पता चल गया ए से इतना ब्याज मिला है, सी से इतना ब्याज मिला है। आप मुझे बताइए बी में कितना पैसा लगाया गया होगा, तो आप कहेंगे सर अस्सी हज़ार में से हम अगर ए और सी का माइनस कर देते हैं, ए और सी का माइनस कर देते हैं छः सौ एक्स, तो इतना बी पे लगाया गया है और बी पे सोलह परसेंट ब्याज मिल रहा है। मतलब इस टोटल को अगर ऐड करके हम 18,200 के बराबर करें तो हमें एक्स निकल कर आ जाएगा। आएगा कि नहीं आएगा? आ जाएगा। तो चलिए करते हैं। तो आप मुझे बताइए कि 15 परसेंट एक सौ एक्स का कितना हो जाएगा, तो कहेंगे सर पंद्रह एक्स। यहां से सत्ताईस परसेंट इसका कितना हो जाएगा, एक सौ पैंतीस एक्स। अब बात करते हैं सोलह परसेंट का, इसका सोलह परसेंट और इसका सोलह परसेंट लेकर माइनस कर दें एक साथ, तो इसका सोलह परसेंट कितना हो जाता है, तो कहेंगे सर 128 पे डबल जीरो और इसका 16 percent minus ninety six x. Clear है कि नहीं? और ये टोटल ब्याज कितना होना चाहिए, अठारह हजार दो सौ। यहां से सॉल्व कर लेंगे। थोड़ा सा प्रोसेस लंबा है, आपको पेशेंस रखना है, आपको मैं बताऊंगा सारा चीज। इसको जोड़ेंगे तो कितना हो गया 150, और इसको करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस करेंगे तो 104 एक्स बचेगा। और ये अगर इधर जाके आप माइनस करेंगे तो देख लीजिए कितना माइनस होने पे बच रहा है, तो कहेंगे सर जीरो जीरो आठ चार बच गया, और ये कितना आ गया पाँच दो सात, चौवन से काट दीजिए कितना हो गया, कटेगा कि नहीं कटेगा? कटना तो चाहिए, कहीं कुछ मिस्टेक नहीं ना है। चलिए काटते हैं, चार एक पाँच, चार से कटेगा सत्ताईस, नौ तिया सत्ताईस, तीन से तो ये कटेगा नहीं। एक सौ पचास, नहीं नहीं गलत मैंने किया है, एक सौ पचास में से छियानवे घटाएंगे तो हमारे पास कितना आएगा, एक सौ पचास में से सौ घटा दीजिए तो पचास और चार कम, ठीक तो है, ये आ गया आपका। तो यहाँ से कितना निकल कर आ गया, एक्स की वैल्यू हंड्रेड। हमें पता है कि ए में कितना इन्वेस्ट किया गया था, तो कहेंगे सर सौ एक्स, मतलब ए के लिए कितना इन्वेस्टमेंट आ गया सौ पे एक्स की जगह डाल दें दो जीरो। सी पे कितना आ गया, तो कहेंगे सर पांच पे इतना, तो बी पे कितना आ जाएगा, तो आप कहेंगे सर यहाँ पे दस हजार है, यहाँ पे पचास हजार है, टोटल साठ हजार हो गया, तो इसका मतलब बीस हजार रुपया, क्योंकि टोटल अस्सी हजार है, ध्यान दीजिएगा, तो बी पे बीस हजार रुपया लगाया गया है। बात पकड़ में आ गई। सेकेंड सवाल जो आपके सामने है इसको आप एक बार देखिए। देखिए सेकेंड सवाल जो आपके सामने है, सेकेंड सवाल क्या कह रहा है, कह रहा है कि पैंसठ हजार रुपया है, इसको तीन जगह इन्वेस्ट करना है, बैंक है तीनों शायद। देखिए क्या है आपके सामने सवाल है, मेरे सामने नहीं सवाल होता है, आपको पता मैं सवाल इधर देखना पड़ता है मुझे। तो क्या करा, पैंसठ हजार रुपया तीन बैंक एबीसी में बारह परसेंट, सोलह परसेंट और अठारह परसेंट के हिसाब से लगाया गया है। बोल रहा है कि जो टोटल ब्याज है, साधारण ब्याज है, जो एक साल में साधारण ब्याज मिला है, ये कितना है, दस हजार एक सौ अस्सी रुपये का साधारण ब्याज इसको मिला एक साल में तीनों बैंक से कुल मिलाकर। अब बोल रहा है कि जो ए में जो धन है, ए में जो धन है वो सी की तुलना में इकहत्तर पूर्णांक तीन बटा सात परसेंट है। तो मैंने बताया था इसको डायरेक्टली आपको क्या करना है, एक बटा ए बटा सी निकालना है। ए में इकहत्तर पूर्णांक तीन बटा सात को बटा में अगर बदलेंगे तो कितना लिखेंगे, तो कहेंगे सर पांच बटे सात। ठीक है, तो आपको पता चल गया ए में पांच यूनिट लगाया गया तो सी में सात यूनिट लगाया गया था। इसका मतलब अगर आपको बता दूं एक यूनिट की वैल्यू कितनी है तो आप ए और सी का निकाल करके माइनस कर लेंगे टोटल में, बी का निकल जाएगा, बी का हमें निकालना है। क्लियर है? आप मुझे बताइए कि अगर टोटल पैसे को मैं सोलह परसेंट पे ही लगा दूं, इसलिए सोलह परसेंट पे मैं लगाने की बात कर रहा हूं क्योंकि एक ए का इन्वेस्टमेंट पता है, बी सी का इन्वेस्टमेंट पता है, बी का नहीं पता, तो बी पे हम पूरा इन्वेस्टमेंट लगा दे रहे हैं, बी का जो रेट है उसी पे पूरे पैसे को लगा दे रहे हैं। तो आप मुझे बताइए इस पे पूरे पैसे को अगर लगा देंगे तो आपको जो इंटरेस्ट मिलने वाला है, जो ब्याज मिलने वाला है, कितना मिलने वाला है, जीरो का हो जाएगा यहाँ पे, और सोलह पचासी आठ, सोलह छह छियानवे, एक सौ चार, इतना रुपये का ब्याज मिलने वाला है। कुछ मिस्टेक आपसे हो गया है इसीलिए बराबर नहीं आया है, इतना ब्याज आना चाहिए था। क्या मिस्टेक हुआ है, आपने यहाँ पे दो परसेंट कम ब्याज कैलकुलेट किया है, यहाँ अठारह लगना चाहिए था। तो आप कहेंगे सर इसको हम कैलकुलेट कर लें, दो परसेंट इसका भी ऐड कर लें सी पे, तो सी पे इन्वेस्टमेंट कितना है सात, तो सात का दो परसेंट ले लीजिए आप। ठीक है, यहाँ पे आपने ज्यादा कैलकुलेट कर लिया है तो इसका माइनस करना होगा चार परसेंट, तो कहेंगे सर माइनस करना होगा चार परसेंट किसका, ए का, ए का इन्वेस्टमेंट कितना है पांच, तो पांच का चार परसेंट आप क्या करेंगे माइनस कर देंगे, अब जाके ये ब्याज इसके बराबर हो जाएगा। आपको इतना नहीं करना है, आपको इतना नहीं करना है, ये समझाने के लिए आपको लिखा हूं। आप देखिए कि अगर ये बड़ा हो या छोटा हो, आपको इसका जो अंतर आएगा ब्याज का अंतर, वो इन दोनों के अंतर के बराबर कर देना है। ये क्वेश्चन मैं समझने के लिए लिखा हूं, मतलब हम क्या करने वाले हैं आपके साथ, हम आपको ये बताने वाले हैं कि जो ब्याज आपको यहाँ पे इन्वेस्टमेंट पांच है तो पांच पे कितना ब्याज आप कम ले रहे हैं, चार परसेंट, तो इसका चार परसेंट निकालना है। यहाँ पे दो परसेंट ब्याज ज्यादा लिए, इसका दो परसेंट ब्याज निकालना है, कितना हो गया जीरो पॉइंट टू यहाँ पे आ गया, टू जीरो कहिए, और यहाँ कितना आ गया पॉइंट वन फोर, मतलब one point zero point one four, दोनों का अंतर ले लीजिए, जीरो पॉइंट सिक्स आ गया, जीरो पॉइंट सिक्स आ गया, इसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए, तो इन दोनों के अंतर के बराबर, क्योंकि सोलह परसेंट पे सारा दिया है, इन दोनों के अंतर के बराबर कितना है दो सौ बीस है। आप मुझे बताइए कि जीरो पॉइंट सिक्स की वैल्यू अगर दो सौ बीस है तो आप मुझे बताइए टोटल कितना यूनिट आपने लगाया है ए और सी पे, तो बारह यूनिट लगाया है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई दो सौ बीस बटा जीरो पॉइंट सिक्स, तो बारह यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई इतनी। आप चाहें तो डायरेक्टली इसको जीरो उधर घटा दें, हटा दें और फिर बारह से गुना कर दें, तो जीरो हटा दिया, छह से गुना कर दिया, कितना आ गया चवालीस सौ। <clears throat> कहीं जीरो वगैरह कुछ गड़बड़ हुआ है क्या, चेक कीजिएगा, जीरो का कुछ लोचा है, लोचा है, लोचा है, लोचा है।
पॉइंट वन फोर पॉइंट, हाँ पॉइंट जीरो सिक्स आएगा यहाँ पे ना, कुछ तो लोचा है इसीलिए गड़बड़ हो रहा है, जीरो घट गया एक। यहाँ पे आप निकालेंगे तो कितना आ गया, चवालीस हजार रुपया आ गया। चवालीस हजार रुपया कहाँ पे आया है, ए और सी का आया है चवालीस हजार। आप टोटल कितना लगाए थे, पैंतालीस हजार, तो ए और सी का चवालीस हजार माइनस कर देंगे तो आपको नहीं पता चलेगा कि बी पे कितना पैसा लगाया गया था, यही पैसा बी पे लगाया गया था। यही चीजें मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था कि आपको करना क्या है कि रेशियो जो दिया हुआ है उस रेशियो का जो फ्रैक्शनल वैल्यू होता है, जो परसेंटेज या रेशियो अगर निकाल ले रहे हैं, परसेंटेज में दिया रहे या डायरेक्टली दिया रहे, उस परसेंटेज को ही एक्चुअल यूनिट मान लेना है, यूनिट में मान लेना है कि उतना ही उसका इन्वेस्टमेंट है, उतना ही उसका निवेश है ए और सी में। अगर ए सी का निवेश मिल गया है तो आपको क्या करना है, सबको बी पे डाल देना है। बी पे इसलिए डालना है क्योंकि बी का निवेश हमें नहीं पता, बी के बारे में नहीं कुछ बोल सकते हैं, लेकिन इतना तो कह सकते हैं कि अगर सोलह परसेंट हम पूरे पे ले रहे हैं तो बी का अमाउंट पे भी तो सोलह परसेंट ले रहे हैं। क्लियर है कि नहीं है? इसका मतलब बी के पैसा को हमने नहीं छेड़ा, बी पे कितना इन्वेस्टमेंट किया गया है, लेकिन हमने ए और सी का छेड़ दिया क्योंकि ए और सी पे सोलह परसेंट इन्वेस्टमेंट नहीं है, कुछ और है। तो आपको देखना है कि ए पे कितना परसेंट इन्वेस्टमेंट, ए पे कितना था, पांच यूनिट था, तो जितना प्लस माइनस हुआ है उसका आपको निकाल देना है एक्स्ट्रा का। यहाँ पे आपका सात यूनिट था, इसका जो भी एक्स्ट्रा है उसका निकाल देना है। दोनों का अंतर जो आएगा इसी से यहाँ पे अंतर दिखेगा, मतलब पूरे पैसे को सोलह परसेंट पे ब्याज निकालेंगे और जो अंतर आएगा उसी अंतर के बराबर इसका अंतर करेंगे, एक यूनिट की वैल्यू देगा। वहां से आपको सात पाँच बारह यूनिट की वैल्यू निकाल लेनी है, और जब बारह यूनिट की वैल्यू निकल गई मतलब आपको ए प्लस सी का कंबाइंड इन्वेस्टमेंट निकल गया और आप बी का निकाल लेंगे। आपके मन में अगर ये सवाल है कि सर ए का पूछेगा तो क्या करेंगे, तो ए का पूछने के लिए अगर एक यूनिट निकल गया तो ए का तो पांच यूनिट है ही, सी का पूछेगा तो सी का तो सात यूनिट है ही। क्लियर है कि नहीं है? तो चलिए दो सवाल था, नेक्स्ट सवाल में फिर से हम लेकर आएंगे। आप क्वेश्चन भेजिए, Telegram Group को ज्वाइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वीडियो को शेयर कीजिए, पसंद आता है तो। मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास में। Thank you.